Hi guys this is Sekhar Singh and welcome to all of you my youtube channel Singh classes ठीक है दोस्तो टोड़ेस्ट अधिस्कॉशन आवर टोपिक इस मोस्ट आपिक इस मोस्ट आपिन एंदेन फार्मस फोगेशन इंक्रीस इंकम तो दोस्तो एंड बजट एंटरिम बजट 2019 ठीक है दोस्तो हमारा आज का टोपिक है है बजट 2019 ठीक है और हम जानेंगे कि बजट क्या है अन्तरिम बजट कि आता है क्या होता है और इस aspects आज हम इस बजट में जो ग्राम्स प्रोग्रेस इंक्रीज इंक्रीश इन इंकम के पढ़ाने के लिए जो बजट लाया गया है लोकेट किया गया है और पीएम जो किसान सम्मान निधी योजना इसके बारे में जानेंगे ठीक है दोस्तों हम इस बजट के और जो सोशिल सेक्टर है और जो टैक्सपेर है जो जितने भी जो एमसमे तो इनके वे एक टॉपिक वइस चर्चा करेंगे हम widely search करेंगे not shortly ठीक है दोस्तों तो दोस्तों हम जानते हैं कि budget क्या होता है actual में budget क्या है ठीक है तो हमारे यहां दोस्तों जो सविधान में एक सब अनुच्छित 112 ठीक है घंती है यह वर्षिक विद्ध्यवर का प्रस्तुत इसमें विद्ध्यवर के दौरान सरकार भारा सरकार के नुवणाने के परत्ति खर्च का अभी राश्ट पती इसको हर लोग सवाइन में पहले दिन इसको पेश करती है ठीक है तो अभी एक फर्वरी को एक फर्वरी 2019 को जो एंटरीम बजट आया इसके बारे हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों हम जानते कि आंतरींजट किया है एंतरींजट अगर तकनिक्की रूप से कहें तो अंतरींजट जो cinow के लिए जो बजट लाये जाता है हैं इसले तो जार उनीस में अंतरींजट कें है सभा का चुनाव होने वाले हम चुनाव होने वाला है ठीक है तो दोस्तों यहां पर हम जानते हैं कि जो बजट तो यह एंट्रिम बंजट लाए करते कुछ महिनों के लिए ठीक है इसमें सरकार मुख्यता बड़े सभा करते हैं कि यहां बजट मुख्यता जो जुलाई में यह पास होगा ठीक है जुलाई में फिर से यह से पास होना पड़ेगा अगर दूसरे गवर्मेंट आती है तो उसे वह चेंज कर सकती है जुलाई में जब यह पास होती है यह फिर से तब यह लागू होगा यह बजट में बजट होगा और जैसे कि अभी हमारा जो चीप एकनोमिक अडवाइजर है कृष्णम मूर्ति सुप्रेंट ने तो उनके द्वार भी यह बताया कि अभी जो हमारा एकनोमिक सर्वे जो पह जुलाई में आने वाला है तो दोस्तों में जानते हैं कि इस बजट में जो कह बढ़ाने की क्या किया गया है तो प्यूस झ को तो इनमें कहा गया किसानों के लिए कि जो 22 परसेट जो फसल है ठीक है 22 इसमें मिनिमाम 50 परसेट जो काश्ट है जो काश्ट है ठीक है उसके जो भी उसमें लागत है उससे 50 परसेट अधीक ठीक है के लिए 22 क्राप का MSP जो मिलमम सपोर्ट प्राइस दिया गया है यह मीड़ामी स्पिकर को उनके द्वरा बताया गया और इन दिन इसमें एक दोस्तों परधानमंत्री किसान सम्मान निदी योजना एक प्रपोस्ट किया गया ठीक है यह योजना जो क्रिशान है उसके लिए अवर गवर्मेंट इन लांस निद आ हिस्टोरिक प्रोग्राम मेंली प्रधानमंत्री किसान सम्मान निदी पी एम किसान जिसको बोलते है ठीक अंडर दीस प्रोग्राम वलनेरेबर लैंड होल्डर्स फार्मार फैमिलीस है ठीक है इस इंकम सपोर्ट इस रेट आप दा 6,000 पर इयर जिसमें डारेक्ट इंकम सपोर्ट किया रहे है उसको पर प्रतीश साल 6,000 रुपे के ठीक है इस इंकम सपोर्ट विल बी ट्रांसफर डारेक्ट ली इन्टू दा बैंक एकाउंट बेनिफिसरी फार्मार जो फार्मार बेन the government of India इसको फंड करेगी ठीक है इसमें यह 3 वार ठीक है तीन बार दोदोहजार के स्टाल्में में यह इसको बेनिफिसरी के जो एकाउंट में चले जाएंगा ठीक है दोस्तों तो दोस्तों यहां और जानते हैं ठीक है एरॉंड ट्वेल क्रोण ऊस्माल और फार्मार फैमि तो यह जो प्रोग्राम है दोस्तों अभी जो किसानों को जो च्छोटे और सिमान किसान है इसके जो एकाउन में चला जाएगा यह पैसा पहला तो यह जो यह जो जो खर्च होगा वह होगा वह पच्छा इस्कीम है जो डारेक्ट किसानों को इसमें हेल्प प्रोइट किया जा रहा है मतलब अब देखा जाए तो पर मन्त कि से के पांस सो रुपए किसानों को पर मन्त से उनको दिया जा रहा है पर मन्त के थुरू ठीक है जब 6,000 एन्वली है तो ठीक है तो दोस्तों यह तो एंट्रिम बजट है इसको अगर गवर्मेंट को लाना चाहती तो पहले भी ला सकती थी कर सकती थी ठीक है और इसमें जब यह बजट पास होगा जुलाई मे जाकर मेंली बोला जाए और यह बजट अब इसमें अगर एक तरफ से अपन देखें तो चुनाओं से पहले अप्रेल मैं में चुनाओं होने वाला है और मार्चे में 31 मार्चे को सभी किसानों के खाते में 2000 दिया जाएगा और इसके बाद चुनाओं आने तो इसमें किस सप्लिमेंटल इंकॉम आप दा मोस्ट वर्लेवर फॉर्मार्स फैमिली ठीक है बट वूट आल्सो मीट देर एमर्जेंट नीड्स ठीक इस्पेशली इस्पेशली क्या बोल रहा है कि बिफोर दा हार्वेस्ट सीजन पी एम किसान बुड पेव दा वेव फॉर दा फॉर्मा 2019 2020 अन आयम अलसो प्रोइदी तौजन क्रोड इन रिवाइच इसमें अब भी साजार क्रोर के लिए इसमें जो लास्ट यर किया गया था दॉरिंग दे लास्ट फाइब यर्स फर प्रोइदी अफोर्ड बोलोंस और फार्मार्स अब इंट्रें इंट्रेंट सब्वेंशन है इस बीन डबल्ड दा क्राप लोन फार्मार इंक्रिश्ट एलेवाइच एट लाग करों इन फाइननशेल यह तो तो तौजन एटी निटीन वी हैव अमेट एजिनियस एफोर्ड टू रिमूब दा हार्ट सीप एप फार्मार्स बाइब प्रोइदिं दें स्वाइल्थ कार् यूरिया रिमूब रिमूब सॉटेश अब दा फोटिलाइजर जो गौवर्मेंट ने लाश्ट फाइव यह में हमने किया है यह जो अपने इसकिम के बारे कि किसान स्वाइल काड है मिर्दा काड है ठीक है जो जो उनके द्वार के एंवाली इननिमल हस्पेंडरी जो एंफ यूरे किसीं इसके लिए ju coc located in the current अनॉंग राष्थी आष्ट चेशन खाह ने आकाड ही राष्थी कामधी चेशन आघा झारेग। फेक है इननिम प्रिक्टिविटी का फड़ू जूंग जो पीक आउपके स।7 जूंग to implementation आप लाउ एंड वेलफियर सेम आप गाहे जो गाहे के लिए प्रोग्राम जो करेंगी इसके लिए देख रहे करेंगी ठीक है ती faut है और यह लुक इंप्लिमेंट भी करेंगी और देखेंगी जो यह आयोग ठीक है ओके इसमें फिर बोला है इंडिया इस सेकेंड लार्जेस्ट फीस्ट प्रोडूसिंग नेशन इन द वर्ल्ड जो भारत है सेकेंड लार्जेस्ट क्या फीस्ट जो मचली उत्पादन के लिए करने के लिए जो कंट्री है फॉर 6.3 परसेंट आप द ग्लोबाल प्रोडॉक्शन जो वीश्ट वका साढ़े 6.3 परसेंट हमारा देसका है ठीक है रजिस्टरिंग एंवरेज इनवर्ड ग्रोथ तो मोर दन 7 परसेंट रिसेंट यर अभी जो करेंट यर में यह 7 परसेंट बढ़ा है ठीक ग्रोथ है था सेक्टर प्रोवाइज लाइवली हूट टू अबाउट 1.54 क्रोन ठीक है पीपल एट दा ठीक है पीपल एट दा प्राइमरी लेवल टू प्रोवाइड ठीक है सस्टेनेंड एंड फोकस्ट अटेंशन टावर्ड डिवलेप्मेंट अब दिस स ऐसा जो फिश्री सेवन परसेंट अभी ग्रोथ हुआ है और जो 6.3 परसेंट वर्ड में हमारा जो वह है ठीक है तो यह बोला जा रहे है कि डिपार्टमेंट जो फिश्री के लिए अलग डिपार्टमेंट किया जाएगा और इसमें यह भी कहागा इन लास्ट बजट और ग अब जो अब जो अब जो जो पालेंगे ठीक है जो पसु या फिश्री इसके लिए भी जो लोन किसान के सिसी के तुरू प्रोइट कर दिया जाएगा यह बोला जा रहा है ठीक है तो फॉर्दर दा इन दा केस आप टाइमली पेमेंट आप लोन विल बी दे आलसो तो काट सुरूर पर वाइड़ केसिनल स्टनल प्रीज केसी से फोल्ड गोर्मेंट हास गिसाइब तो इनिसिए अा प्रूहेंसिव ड्राइब विद ध शुंप्लिफाइट अप्ली केसन फॉर्म कार दिया जाएगा इसमें एक और बोला जा रहा है के वेन नेचोरल केलामिटी जहां नेचरल कलमेटीज की बाद है, इस्ट्राइक फार्मस अर जने रली ठीक, अनेबल तो रिप्लाई ठीक, रिप्लाई ठीक, रिप्लाई ठीक, जिसके जो उसकी फसल जो लोन है, प्रिजेंटली दे क्रॉप लोन्स आर रिसेडूल फॉर सच अफेक्ट फार्मस देट वि सीवेर नेचरल कलेमेटीज वियर सस्टेंड इस प्रोइडेंग फ्राउं डिजाटर रिलीफ फंड एंड रिफ टीक, विल बी जो इंडिर अब जो डिजाटर के टाइमों करते हैं रिलीफ फंड विल बी प्रोइडेट दा बेनिफेट अब इंट्रेस अब वेंशन आप ट इस बजट में इस बजड़ेंगे जानांगे जिसमें जो सोसल सेक्टर के लिए जो चाल हीडब्म के लिए इंडिया घे जो टैक्सपेयर से दोस्तों बहुत बड़ी चीज है टैक्सपेयर सो जिसमें 2.5 लाइक जो पहले जो टैक्स के दायरे में आता तो उसे बढ़ाकर 5 लाग कर दिया गया है ठीक है अगर कहीं उनका इन्वेस्टमेंट है ठीक है में जो भी तो उसके लिए वह 6.5 लाइक तक य इसमें भी है और देन यह हम सार रूप में इसके बारे वाइडली अगर और ब्राड में हम देखेंगे अभी आपको ऐसे जानकरी दिया जा रहा है और दोस्तों इसमें जो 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 मजदूर है ठीक जिनमें 55 रुपया जो इंप्लाई फंड के थुरू में आता था तो वो इसको भी 3000 और इनको पढ़ाया गया है ठीक है जो सेक्टर्स में तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे तो आज मेंली हमने जाना कि परधान मंदरी जो किसान सम्मान निधी जो जना ठीक है इसका जो प्रपोस किया है अंतरी मजदन में गवर्मेंट ने और इसमें जो क्या जो प्रोसेस जो फायदे दिये गए है ठीक है और कैसे इनको जो प्रोवाइट करेगी गवर्मेंट ठीक है फैनेंशल यार 2019 और 2020 में ठीक है तो यही था आज का हमारा डिसक सब्सक्राइब करें इनके बारे में जो इसके बारे में जानेंगे ठीक है थैक्स दोस्तों आपका यह मेरे यूटूब चैनल को देखने के लिए सब्सक्राइब करें लाइक करें थैंक्यू